कार्तिक पूर्णिमा पर भूल कर भी मत करना ये काम, वरना पानी की तरह बह जाएगा पैसा। नमस्कार दोस्तों, राधे राधे, जय श्री कृष्ण, जय लक्ष्मी माता, जय श्री हरि विष्णु। कार्तिक पूर्णिमा पर बिल्कुल भी मत करना ये काम, वरना हो जाओगे कंगाल। दोस्तों, हिंदू धर्म में कार्तिक का महीना बहुत महत्व रखता है। इस महीने को बेहद शुभ माना जाता है। इस माह में कई महत्वपूर्ण व्रत त्योहार पड़ते हैं, जैसे दिवाली, भैया दूज, देवउठनी एकादशी, तुलसी विवाह, देव दिवाली आदि पर्व कार्तिक माह में आते हैं। कार्तिक मास में ही भगवान विष्णु चार माह के बाद यानी देवउठनी एकादशी पर योग निद्रा से जागते हैं, जिसके बाद फिर से शुभ मांगलिक कार्यों की शुरुआत हो जाती है। कार्तिक माह के आखिरी दिन कार्तिक पूर्णिमा आती है। यह कार्तिक महीने का आखिरी दिन होता है। कार्तिक पूर्णिमा को हिंदू धर्म में बड़ा ही विशेष माना जाता है। साल में आने वाली सभी पूर्णिमाओं में से कार्तिक पूर्णिमा को सर्वश्रेष्ठ माना जाता है। यह पूर्णिमा अपने आप में ही अपना अलग ही महत्व रखती है। कार्तिक पूर्णिमा के दिन देव दीपावली और गुरु नानक जयंती का उत्सव भी मनाया जाता है। इसलिए धार्मिक और आध्यात्मिक दोनों ही रूपों में कार्तिक पूर्णिमा का दिन बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। दोस्तों, आप सभी को बता दें कि हिंदू पंचांग के अनुसार इस साल 2024 में कार्तिक माह के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि 15 नवंबर शुक्रवार को सुबह छह बजकर उन्नीस मिनट से शुरू हो चुकी है। पूर्णिमा तिथि का समापन कल यानी 16 नवंबर दिन शनिवार को सुबह दो बजकर अट्ठावन मिनट पर होगा। ऐसे में उदयातिथि के अनुसार इस साल 2024 में कार्तिक पूर्णिमा 15 नवंबर शुक्रवार को मनाई जा रही है। इसके अलावा कार्तिक पूर्णिमा के शुभ मुहूर्त के बारे में बात करें तो 15 नवंबर को कार्तिक पूर्णिमा के दिन ब्रह्मा मुहूर्त चार बजकर अट्ठावन मिनट से पाँच बजकर इक्यावन मिनट तक है। कार्तिक पूर्णिमा का शुभ समय या अभिजीत मुहूर्त दिन में ग्यारह बजकर चवालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर सत्ताईस मिनट तक है। इसके अलावा कार्तिक पूर्णिमा के दिन व्यतिपात योग रहेगा। व्यतिपात योग सुबह सात बजकर तीस तक है। उसके बाद वरियान योग होगा, जो अगले दिन 16 नवंबर को सुबह तीन बजकर तैंतीस मिनट तक रहेगा। साथ ही कार्तिक पूर्णिमा को भरणी नक्षत्र सुबह से लेकर रात नौ बजकर पचपन मिनट तक है। उसके बाद से कृत्तिका नक्षत्र है। कार्तिक पूर्णिमा पर सूर्योदय सुबह छह बजकर चवालीस पर होगा। इसके अलावा कार्तिक पूर्णिमा के दिन स्नान और दान का सबसे उत्तम समय ब्रह्मा मुहूर्त है।
इस समय में स्नान के बाद अपनी क्षमता के अनुसार दान देना चाहिए। जो लोग ब्रह्मा मुहूर्त में स्नान नहीं कर सकते हैं वे सूर्योदय के बाद स्नान कर लें। गंगा स्नान का अवसर नहीं है तो घर पर ही पानी में गंगाजल मिलाकर स्नान करें। साथ ही कार्तिक पूर्णिमा पर इस बार चंद्रमा और मंगल दोनों एक दूसरे की राशि में रहेंगे। कार्तिक पूर्णिमा पर देर रात गजकेसरी राजयोग बनेगा, साथ ही इस दिन बुधादित्य राजयोग भी बनेगा। इसके अलावा कार्तिक पूर्णिमा पर इस बार 30 साल बाद शश राजयोग बनेगा, क्योंकि अब अगले 30 साल बाद ही शनि कुंभ राशि में गोचर करेंगे। ऐसे में कार्तिक पूर्णिमा पर जो भी उपाय और दान पुण्य के कार्य करेंगे तो आपको उसका 100 गुना अधिक फल मिलेगा। इसके अलावा कार्तिक पूर्णिमा के महत्व के बारे में बात करें तो कार्तिक पूर्णिमा का दिन हिंदू धर्म में बहुत ही खास माना गया है। कार्तिक पूर्णिमा के दिन भगवान श्री हरि विष्णु और शिव जी की पूजा एक साथ की जाती है। इसके अलावा कार्तिक पूर्णिमा के दिन गुरु नानक जयंती भी मनाई जाती है, जिसे गुरु पर्व के नाम से भी जाना जाता है। विष्णु पुराण के अनुसार कार्तिक मास की पूर्णिमा तिथि पर ही भगवान विष्णु ने अपने प्रथम अवतार मत्स्य अवतार का रूप धारण किया था। साथ ही शिव कथा के अनुसार कार्तिक पूर्णिमा के दिन ही भगवान शिव जी ने त्रिपुरासुर नामक राक्षस का वध किया था। इस तिथि पर गंगा स्नान, दान और दीपदान करने से साधक को पुण्य फल की प्राप्ति होती है। साथ ही कार्तिक पूर्णिमा तिथि पर चंद्रोदय के समय शिव जी की पूजा अर्चना करने से व्यक्ति को धन और ज्ञान की प्राप्ति होती है। इसके अलावा दोस्तों, कार्तिक पूर्णिमा के शुभ दिन पर बड़ी संख्या में लोग पवित्र नदियों में जाकर स्नान करते हैं और अपने सामर्थ्य के अनुसार दान भी करते हैं। इस दिन पूजा अनुष्ठान और दीपदान जैसे कार्य किए जाते हैं, जिन्हें करने से भगवान श्री हरि विष्णु बड़े ही प्रसन्न हो जाते हैं और साधक पर अपनी कृपया दृष्टि बनाए रखते हैं। इसके अलावा दोस्तों, शास्त्रों में कुछ ऐसे कार्य को बताया गया है जो कार्य भूलकर भी कार्तिक पूर्णिमा के दिन नहीं करने चाहिए। अगर आप इन कार्यों को गलती से भी कार्तिक पूर्णिमा के दिन कर देते हैं तो माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु आपसे नाराज हो जाते हैं, जिससे आपको जीवन में शुभ परिणाम की जगह अशुभ परिणाम देखने को मिलते हैं।
दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी को बताऊंगा कि कार्तिक पूर्णिमा पर तीन सौ पैंसठ बत्तियों का दीप कैसे जलाएं और कार्तिक पूर्णिमा पर कौन से कार्य भूल कर भी नहीं करने चाहिए। इस वीडियो में आपको कार्तिक पूर्णिमा के बारे में संपूर्ण जानकारी मिलेगी। इस वीडियो को देखने के बाद आपको कोई और वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इसलिए इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखना। लेकिन उससे पहले अगर आप भी चाहते हैं कि जगत के पालनहार भगवान श्री हरि विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद आप पर और आपके परिवार पर सदैव बना रहे, तो इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर ले और कमेंट बॉक्स में सच्चे दिल से जय श्री हरि विष्णु जय लक्ष्मी माता लिखकर अपनी हाजिरी जरूर लगाएं। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले जानते हैं कि कार्तिक पूर्णिमा पर तीन सौ पैंसठ बत्तियों का दीप कैसे जलाएं। तो इसके लिए आपको सबसे पहले एक कलावा लें, वो ही कलावा लें जिसमें पांच धागे हों। कलावे को अपने हाथ पर तिहत्तर बार लपेटे और बचे हुए धागे को काट दें। लपेटे हुए कलावे को बीच में से काट दें और धागों को बत्ती की तरह सीधे कर लें। बत्ती बनाने के बाद एक कटा हुआ नारियल लें। नारियल में देसी घी और खीर के तीन से पांच दाने डालें। नारियल में कलावे से बनाई गई बत्ती को रखें और फिर उसे जलाएं। इसके बाद ये दीपक घर के मंदिर में रख दें। धार्मिक मान्यता के अनुसार कार्तिक पूर्णिमा के दिन तीन सौ पैंसठ बत्तियों का दीपक जलाने से घर का वास्तु सही होता है। साथ ही जीवन में सुख, शांति, समृद्धि, खुशी, धन, वैभव और यश का वास होता है। इसके अलावा घर में सकारात्मक ऊर्जा का वास होता है, जिससे घर में सुख शांति का माहौल बना रहता है। आइए दोस्तों, अब जानते हैं कार्तिक पूर्णिमा पर कौन से कार्य बिल्कुल भी नहीं करने चाहिए। नंबर एक, किसी को खाली हाथ न लौटाएं। तो दोस्तों, आप सभी को बता दें कि कार्तिक पूर्णिमा के पवित्र दिन पर यदि कोई भी व्यक्ति आपके घर आता है तो उसे खाली हाथ नहीं लौटाना चाहिए। जो कोई भी आपके घर आए उसे दक्षिणा दे या फिर उसे भोजन कराएं। यदि आप किसी को खाली हाथ लौटा देते हैं तो आपको घर परिवार में अन्न धन आदि की कमी का सामना करना पड़ सकता है, यानी माता अन्नपूर्णा आपसे नाराज हो सकती हैं।
तो इसलिए आपको कार्तिक पूर्णिमा के दिन किसी को भी खाली हाथ नहीं लौटना चाहिए, अपनी श्रद्धा अनुसार उसको कुछ ना कुछ जरूर देना चाहिए। नंबर दो, कमरे में अंधेरा। दोस्तों, कार्तिक पूर्णिमा के दिन घर के किसी भी कमरे में अंधेरा नहीं रखना चाहिए। साथ ही कार्तिक पूर्णिमा के दिन घर को गंदा नहीं रखना चाहिए। इस दिन आपको साफ सफाई का खास ध्यान रखना चाहिए। कार्तिक पूर्णिमा के दिन धन की देवी लक्ष्मी माँ आपके घर में अंधेरा और गंदगी देख आपके दरवाजे से लौट सकती हैं। नंबर तीन, अपमान। कार्तिक पूर्णिमा के दिन आपको किसी भी गरीब या घर परिवार, रिश्तेदार आदि किसी भी व्यक्ति का दिल नहीं दुखाना चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से देवताओं का भी अपमान होता है। ऐसा करने से देवता आपसे रुष्ट हो सकते हैं और देवताओं के आपसे नाराज होने से आपको जीवन में परेशानियां और तरक्की में बाधा का सामना करना पड़ सकता है। इसलिए कोशिश करें कि इस दिन किसी को भी कटु वचन न बोलें और सभी का मान सम्मान बनाकर रखें। नंबर चार, वाद विवाद से बचे। दोस्तों, आपको कार्तिक पूर्णिमा पर बिना वजह झगड़े और विवाद से बचना चाहिए। कार्तिक पूर्णिमा के दिन आपको किसी से भी विवाद या झगड़ा नहीं करना चाहिए। मुख्य रूप से इस दिन पति पत्नी को आपसी कलह से बचना चाहिए, नहीं तो आप माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु की कृपा से वंचित रह सकते हैं, जिससे आपका जीवन दुर्भाग्य में बदल सकता है। इस दिन आपको आक्रामकता, क्रोध या चिड़चिड़ेपन से भी बचना चाहिए। इस दिन मानसिक शांति और आत्मसंतुलन बनाए रखना जरूरी होता है, क्योंकि यह दिन भगवान से आशीर्वाद प्राप्त करने और आत्मिक उन्नति के लिए शुभ माना जाता है। नंबर पाँच, बाल और नाखून न काटें। ऐसी मान्यता है कि आपको कार्तिक पूर्णिमा के दिन बाल या नाखून नहीं काटने चाहिए। ऐसा करने से आपको इसके नकारात्मक परिणाम देखने को मिल सकते हैं और यदि आप इसके बाद पूजन करते हैं तो वो स्वीकार्य नहीं होता है। यही नहीं, आपको इस दिन किसी वृक्ष की कटाई भी नहीं करनी चाहिए, बल्कि यदि आप कार्तिक पूर्णिमा के दिन नए पौधे लगाते हैं तो आपको शुभ फलों की प्राप्ति होती है। नंबर छः, ब्रह्मचर्य। दोस्तों, आपको कार्तिक पूर्णिमा के इस पवित्र दिन पर ब्रह्मचर्य का पालन जरूर करना चाहिए। अगर आप व्रत नहीं भी रखते हैं, बस पूजा अर्चना करते हैं, तब भी शरीर और तन मन में शुद्धता बनाए रखनी चाहिए। अगर आप कार्तिक पूर्णिमा पर ब्रह्मचर्य का पालन नहीं करते हैं तो आपको शुभ परिणाम की जगह अशुभ परिणाम देखने को मिल सकते हैं। इसके अलावा आप माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु की कृपा से वंचित रह सकते हैं। नंबर सात, काले वस्त्र। ज्योतिष शास्त्र में काले रंग को अशुभ माना जाता है। कार्तिक पूर्णिमा के पावन दिन पर भूलकर भी काले रंग के वस्त्र नहीं पहनने चाहिए और न ही कार्तिक पूर्णिमा के दिन काले रंग के वस्त्र खरीदने चाहिए। यदि संभव हो तो भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की पूजा पीले वस्त्र पहनकर ही करनी चाहिए। इसी प्रकार पूजा में पीले पुष्प, पीले फल, पीली मिठाई आदि का प्रयोग करना चाहिए। नंबर आठ, तामसिक भोजन। कार्तिक पूर्णिमा का दिन एक पवित्र दिन होता है। इस दिन किसी भी तरह का तामसिक भोजन नहीं करना चाहिए, जैसे कि मांस, मछली, अंडा का सेवन भूल कर भी नहीं करना चाहिए। ऐसा करने से मनुष्य पाप का भागी बनता है। इसके अलावा आपको कार्तिक पूर्णिमा के दिन लहसुन प्याज का सेवन भी नहीं करना चाहिए। लहसुन प्याज को भी तामसिक भोजन माना जाता है। इस दिन केवल सात्विक भोजन ही करना चाहिए। तो दोस्तों, ये थे वे कार्य जो भूलकर भी कार्तिक पूर्णिमा पर नहीं करने चाहिए। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और आपके अपने चैनल Rangila baba official को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर ले ताकि आपको हमारी आने वाली हर एक न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।